Hi everyone, my name is Alok and welcome to Amplify Learning. So जैसे कि आप सब लोगों ने इस वीडियो को थंबनेल में देख ही लिया होगा दैट आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं Class 10 Maths का एक टॉपिक that is constructions. तो कई बच्चों ने मुझे कमेंट्स में लिख के बोला था कि उन्हें कंस्ट्रक्शंस में प्रॉब्लम होता है, तो मैंने इसके ऊपर एक पूरा वीडियो बना दिया। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे ये बात करेंगे कि Class 10 Maths में कौन-कौन से कंस्ट्रक्शंस आपके सिलेबस में हैं, मतलब कौन-कौन से कंस्ट्रक्शंस आपको पढ़ने होते हैं, और उसके बाद में हम एक एक कंस्ट्रक्शन को यहाँ पे बना के देखेंगे। मैं सारा आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करूँगा कंस्ट्रक्शंस के बारे में, तो देखते हैं। चलो सबसे पहले अगर बात करें कंस्ट्रक्शन के सिलेबस की, तो कंस्ट्रक्शन का जो सिलेबस है वो आपका कुछ ये है। तो कंस्ट्रक्शन के सिलेबस में कौन-कौन से कंस्ट्रक्शन आपके हैं देख लो। ये Class 10 Maths का सिलेबस है ICSE बोर्ड का। तो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन में, अ, आपका पहला तो है construction of tangents to a circle from an external point, ये कंस्ट्रक्शन आपके कोर्स में है, आपको ये सीखना है। और सेकेंड आपका बी पार्ट है circumscribing and inscribing a circle on a triangle and a regular hexagon. तो बेसिकली ये है क्या, यहाँ पे मैं फिगर की हेल्प से आपको शो कर देता हूँ। तो कुल मिला के आपको ये सारे कंस्ट्रक्शंस कहीं ना कहीं सीखने हैं। पहला आपका है tangent to a circle from an exterior point या एक्सटर्नल पॉइंट। तो एक पॉइंट सर्किल के बाहर कहीं पे दिया होगा, उस पॉइंट से दो टेंजेंट आपको बना के दिखाने होंगे। अब यहाँ मैंने डायरेक्टली बना के ऐसे शो कर दिया, बट वहाँ पे आप प्रॉपर, अ, स्टेप बाय स्टेप इसको बनाओगे। यहाँ पे मैंने रफ बस शो करा है। उसके बाद आपका आता है Circumcircle. तो Circumcircle एक ऐसा सर्किल होता है जिसका सरकमफ्रेंस या फिर सर्किल का जो आउटर बाउंड्री है, सरकमफ्रेंस है, वो आपके ट्रायंगल के वर्टेक्स से जब टच करता है, मतलब एक सर्किल के अंदर जब हमारा ट्रायंगल होता है तब हम इस सर्किल को बोलते हैं Circumcircle, because circumference पे टच कर रहा है ट्रायंगल हमारा। उसके बाद थर्ड आपका होता है Incircle. Incircle का मतलब एक ट्रायंगल के अंदर सर्किल, Circumcircle का जस्ट उल्टा। तो Incircle में ट्रायंगल के अंदर हमें सर्किल बनाना होता है किसी एक पर्टिकुलर साइज का, और जहाँ पे ट्रायंगल के सारे, अ, साइड्स को हमारा सर्किल टच कर रहा हो। इसके बाद चौथा आपका जो कंस्ट्रक्शन है वो होता है रेगुलर हेक्सागन का। तो रेगुलर हेक्सागन भी बनाना हम सीखेंगे। तो वो कुल मिला के यही सारे आपके कंस्ट्रक्शंस हैं और इनके बारे में अभी हम एक एक करके देखते हैं। तो अभी हम इन सारे कंस्ट्रक्शंस को देखेंगे एक एक करके। तो गाइस अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो, एंड अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। तो चलो अभी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला कंस्ट्रक्शन हम देखते हैं, एंड फर्स्ट कंस्ट्रक्शन हम देखने वाले हैं ये वाला, that is of a tangent drawn to a circle. तो यहाँ पे देखते हैं, क्वेश्चन को पढ़ते हैं। So question is given, so question is given, use a ruler and a compass only for answering this question. तो स्टार्टिंग में हमें बताया हुआ है दैट हमें कंस्ट्रक्शन ही करना है यहाँ पे। आगे है draw a circle of radius. तो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनको हम मार्क कर लेते हैं। यहाँ पे है draw a circle of radius, हमें एक सर्किल बनाना है कितने रेडियस का, 4 सेंटीमीटर का।
Mark the centre as O. फिर आगे है mark a point P outside the circle at a distance of 7 centimetre from the centre. उस circle के बाहर हमें एक पॉइंट P बनाना होगा 7 सेंटीमीटर दूर। उसके बाद construct two tangents to the circle from the external point. तो बेसिकली हमें यहाँ पे क्या ड्रॉ करना है, हमें Tangents ड्रॉ करने हैं circle पे। तो चलो देखते हैं कैसे होगा। तो सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप चलते हैं, जो चीज़ हमें सबसे पहले कही गई पहले हम उसको बनाते हैं। Draw a circle of radius 4 centimetre. तो सबसे पहले हम एक circle बना लेंगे 4 सेंटीमीटर रेडियस का। कैसे बनाएंगे, आपको कंपास लेना है एंड अपना स्केल लेना है, और कंपास और स्केल लेके 4 सेंटीमीटर यहाँ पे कंपास में सेट कर लो। तो कंपास को हम 4 सेंटीमीटर पे सेट करते हैं, दैट मीन्स 4 यहाँ पे एंड टॉप इसका 0 पे। तो 4 सेंटीमीटर पे सेट कर लेंगे इसको। एग्जैक्टली देखो 4 सेंटीमीटर पे सेट हो गया, मैं दिखा देता हूँ आपको। 4 सेंटीमीटर हमने यहाँ पे सेट कर लिया है रेडियस अपने कंपास का। एंड अभी हम इस कंपास की हेल्प से एक circle ड्रॉ कर देंगे 4 सेंटीमीटर रेडियस का। तो circle हमने ऐसे रखा कंपास को, उसके बाद एक 4 सेंटीमीटर रेडियस का यहाँ पे हमने देखो circle ड्रॉ कर लिया है कुछ ये। तो circle आ गया 4 सेंटीमीटर रेडियस का। अब यहाँ पे इसका जो सेंटर है जहाँ पे हमने कंपास को रखा था, इस सेंटर को हमें क्या मार्क करना है, we have to name this centre as O. हमें यही मार्क करना था। एंड इस circle का रेडियस कितना है, 4 सेंटीमीटर, जितना कि हमसे कहा गया था। फिर मार्क भी हमने कर दिया सेंटर को। फिर क्या है, mark a point P outside the circle at a distance of 7 centimetre from the centre. अब हमसे कह रहा है कि इस circle के सेंटर से 7 सेंटीमीटर बाहर आपको एक दूसरा पॉइंट लेना है, दैट इज पॉइंट P। तो इस circle से 7 सेंटीमीटर दूर, दैट मीन्स सेंटर पे आप 0 मार्क यहाँ पे रखोगे और 0 से यहाँ पे 7 सेंटीमीटर दूर, लगभग यहाँ पे ये 7 सेंटीमीटर है, यहाँ पे हमें एक पॉइंट मानना है, दैट इज पॉइंट P। तो यहाँ पे 7 सेंटीमीटर दूर हमने एक पॉइंट ले लिया, पॉइंट P, ये हमसे कहा गया। ठीक है, देख लो सेंटर से 7 सेंटीमीटर दूर हमने एक पॉइंट P मान लिया। फिर आगे क्या करना है, construct two tangents to the circle from the external point P। तो बेसिकली इस एक्सटर्नल पॉइंट से हमें दो टेंजेंट ड्रॉ करनी है, ऐसे एंड ऐसे। लेकिन ये चीज़ हम डायरेक्टली नहीं कर सकते, क्यों? बिकॉज हमें यहाँ पे कुछ रूल्स फॉलो करने हैं ये काम करने के लिए। तो देखो, एक टेंजेंट को ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले आप क्या करते हो, सबसे पहले आप अपने इस सेंटर को और इस पॉइंट P को ज्वाइन कर दो। तो इस सेंटर को, दैट मीन्स O को, एंड इस पॉइंट P को आप ऐसे ज्वाइन कर दो। ठीक है, ये हमने इनको ज्वाइन कर दिया। अब ये लाइन कितनी बड़ी होगी, ये लाइन होगी आपकी 7 सेंटीमीटर की, बिकॉज इतनी दूर हमने बनाया था, देखो इसको। ठीक, अब इसके बाद अगला हमारा काम क्या होता है कि we have to draw a perpendicular bisector of this line. अब हमें इस लाइन का एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना होगा। कैसे बनेगा देख लो।
इस लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाने के लिए आप अपने कंपास को एक पॉइंट पे रखो, लाइक पी पे रख सकते हो पहले, चाहे ओ पे रख दो, हम पी पे लेके चलते हैं। तो यहाँ पे पी पॉइंट पे एक अपना कंपास का एंड ये रख दो, पॉइंट रख दो। उसके बाद लगभग आधे से ज़्यादा अपने कंपास को आप बढ़ा लो, आधी लाइन से ज़्यादा, आधे से थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए बस, ठीक है। और चाहो तो और थोड़ा बढ़ा लो, आधे से ज़्यादा। इसके बाद आप क्या करो, एक आर्क लगा दो यहाँ पे एंड एक आर्क लगा दो नीचे। ये हम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाने के लिए कर रहे हैं। फिर हम यहाँ पे ओ पे रखेंगे पॉइंट को, ओ पे रखा सेंटर ऑफ the circle पे, फिर एक यहाँ पे आर्क लगाया और एक नीचे की तरफ यहाँ पे आर्क लगा दिया। तो हमने देखो दो आर्क बना लिए, एक यहाँ पे एक यहाँ पे। अब ये दोनों आर्क जहाँ पे कट कर रही हैं, जहाँ पे भी ये दोनों आर्क कट कर रही हैं, वहाँ से ऐसे डैश लाइन एक बना दो। यही जो डैश लाइन हमारी बन के तैयार होगी, यही क्या हो जाएगा, this is the perpendicular bisector of OP. तो किसी भी लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाने के लिए क्या करते हैं, कंपास को रखते हैं, आर्क लगाते हैं ऐसे ऐसे, और उसके बाद वो दूसरे पॉइंट से भी लगा देते हैं, और उसके बाद जहां पे आर्क्स कट करती हैं वहां पे हम लाइन ड्रॉ कर देते हैं। So this is the perpendicular bisector of line OP. ये हमने बना लिया। इसके बाद में और हमें क्या करना है, देखो अब ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहां पे भी कट कर रहा है, यहाँ पे जहां पे भी कट कर रहा है हमारी ओपी वाली लाइन को, यहाँ पे हम अपना कंपास रखेंगे। ये रखा हमने कंपास को यहाँ पे। उसके बाद आप कंपास को सेट कर लो ओ पे, ओ पॉइंट पे, और मतलब देख लो ये सबसे पहले हमने यहाँ पे पॉइंट को रखा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे और इसको ओ पे सेट कर दिया। अब क्या करो, अब एक सर्किल आप ड्रॉ कर दो कुछ इस तरह का। अब आप एक सर्किल ड्रॉ कर दो कुछ ऐसे। तो ये हमने देखो सर्किल ड्रॉ कर लिया है कुछ ऐसा, ठीक है। हमने क्या किया, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहां लाइन को कट कर रहा था वहां पे इसको रखा और ओ पे इसको रखा, ठीक है, और एक सर्किल ड्रॉ कर दिया कुछ ऐसे। I think आपको विजिबल होगा। अब देखो क्या है, अब जहां पे भी ये वाला सर्किल जो अभी हमने बनाया है बाद में, ये जहां पे भी कट कर रहा है हमारे एक्चुअल वाले सर्किल को, इस पॉइंट को आप मार्क कर लो एंड इस नीचे वाले पॉइंट को आप मार्क कर लो जहां पे भी ये कट हो रहा है। अब क्या करो, अब बस आपका आखिरी काम है दैट आप यहां से पी वाले पॉइंट से जहां से हमें बनाना था टेंजेंट, वहां से इस वाले पॉइंट को बस ज्वाइन कर दो। तो ये हो जाएगा कुछ ऐसा, ये बन गया ऊपर का टेंजेंट एंड नीचे का टेंजेंट भी ऐसे ही बना दो, इस वाले पॉइंट को आप इस वाले पॉइंट से ऐसे मार्क कर दो, तो ये बन गया second tangent. So the first tangent ये है ऊपर, इनको आप मार्क कर सकते हो, लाइक इस पॉइंट को आप ले लो कुछ भी एस, एंड इस वाले पॉइंट को आप मान लो टी। आप ए बी सी डी कुछ भी मान सकते थे, तो ये हमने मान लिया। तो यहाँ पे देखो हमने दो टेंजेंट्स बना लिए हैं, that is P T and P S, drawn to this circle from an external point P. अब लास्ट में हमें एक और काम यहाँ पे करना था, measure and write down the length of any one tangent. किसी एक टेंजेंट का आपको लेंथ बताना था, तो देख लो यहाँ पे आप किसी भी एक टेंजेंट का लेंथ देख लो, इसे मैंने देखो पॉइंट भी मार्क कर दिया था कटिंग वाला। तो यहाँ से P से आप यहाँ तक का लेंथ बस मेजर कर लो, ये कितना हो जाएगा देख लो, जीरो को यहाँ पे सेट करो P पे, और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये कितना आ जाएगा, लगभग ये आ रहा है 5.6, 5.7 एंड 5.8 के बीच में आ रहा है। अप्रॉक्स आप 5.7 ले सकते हो, तो 5.7 लगभग इसका लेंथ आ रहा है पीटी वाले का। तो पीटी जो साइड है that is length of tangent, this is equal to 5.7 centimetre. So this is the measurement of the tangent. So I hope आपको ये वाला कंस्ट्रक्शन समझ में आया होगा। बस हमने यहाँ पे क्या किया, एक circle ड्रॉ किया, एक एक्सटर्नल पॉइंट ड्रॉ किया और उस एक्सटर्नल पॉइंट से हमें दो टेंजेंट यहाँ इस circle पे बनानी थी, जो कि हमने यहाँ पे ड्रॉ कर दी है यूजिंग स्टेप्स। तो I hope अभी ये वाला कंस्ट्रक्शन अगर क्वेश्चन में आता है तो आप इस टाइप का कंस्ट्रक्शन कर सकते हो वहाँ पे। सो I hope आपको फर्स्ट क्वेश्चन समझ में आया होगा अच्छे से, और अगर समझ में आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, एंड अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलो अभी हम लोग देखते हैं अगला question that is based on incircle. तो देखते हैं वो कैसे होगा। So the next question is this, आप लोग देख सकते हो अपनी स्क्रीन पे। So the question is, read करना स्टार्ट करते हैं। Using ruler and compass only, construct a triangle ABC such that BC is equal to 5, AB is equal to 6.5 and angle ABC is equal to 120. तो सबसे पहले तो यहाँ पे हमें क्या करना है, एक ट्रायंगल बनाना है और उस ट्रायंगल के हमें यहाँ पे, अ, मेजरमेंट्स दिए हुए हैं। उसके बाद जब ट्रायंगल आप बना लोगे तो उसके बाद फर्स्ट पार्ट में हमसे क्या गया है, construct a circumcircle for triangle ABC. तो मेन कहानी ट्रायंगल से स्टार्ट होगी। पहले हमको ट्रायंगल बनाना होगा, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था that Circumcircle क्या होता है। Circumcircle ऐसा कुछ होगा कि लाइक एक ट्रायंगल होगा और एक ट्रायंगल के बाहर बाहर से होता हुआ circle ऐसे जाएगा, तब इसको हम बोलते हैं Circumcircle. तो यही हमें कुछ यहाँ पे बनाना है, तो देखते हैं कैसे होगा। तो सबसे पहले जो आपको ट्रायंगल यहाँ पे बोला गया है, जो ट्रायंगल आपको कहा गया है, पहले आप वो वाला ट्रायंगल बनाओ। तो ट्रायंगल के बारे में देखो क्या डिटेल दी है। एक ट्रायंगल है A B C such that B C is equal to 5 and A B is equal to 6.5। तो इन दोनों साइड्स में से जो ज़्यादा लंबा वाला साइड हो, देख लो B C and A B में से जो ज़्यादा लंबा वाला साइड होगा इसको आप पहले बनाना। तो यहाँ पे आप 6.5 लेंथ का एक लाइन ड्रॉ कर लो कहीं ना कहीं अपनी आंसर शीट पे। तो 6.5 लेंथ का हम एक साइड बना लेते हैं कुछ यहाँ पे।
ये हम कुछ एक साइड बना लेते हैं यहाँ पे 6.5 लेंथ का। स्ट्रेट होना चाहिए, ध्यान रखना, स्ट्रेट लाइन होनी चाहिए। 0 से लेके 6.5 तक, 6.5 लेंथ का हमने ये बना लिया साइड बी सी। तो ये हो जाएगा हमारा, sorry side A B, A B दिया हुआ था 6.5, तो ये हमने बना लिया A B is equal to 6.5। यहाँ पे ए लिख देते हैं और यहाँ पे बी को ऐसे मार्क कर देते हैं। फिर से चेक कर लो, ए बी हमारा 6.5 है, 6.5 सेंटीमीटर लेंथ का देखो हमने ए बी लेंथ बना लिया, ए बी साइड। अब यहाँ पे ए बी तो हमने बना लिया कितना, 6.5, यहाँ पे लिख भी दो 6.5 सेंटीमीटर। सो अब इतना करने के बाद में अब हमें क्या बनाना है, B C is equal to 5 centimetre. और यहाँ पे एक और चीज़ हमें दी है, angle A B C is equal to 120। मतलब यहाँ पे ये है कि जो आपका बी सी वाला साइड बनना है कहीं ना कहीं, ऐसे भी हो सकता है, वो ऐसे भी हो सकता है, तो वो आपका है 5 सेंटीमीटर का। एंड जो ये एंगल बनेगा यहाँ पे, ये जो एंगल बनेगा ये हमें कितना दे रखा है, ये क्वेश्चन में दे रखा है angle A B C is equal to 120 degree. तो सबसे पहले आप यहाँ पे क्या करो, इस जगह पे एक 120 डिग्री का या 120 डिग्री का एंगल बनाओ। तो 120 डिग्री का एंगल कैसे बनेगा देख लो, छोटे क्लासेस में आपको ये भी बताया जाता है। तो यहाँ पे एंगल भी हम कंपास की हेल्प से ही बनाएंगे, प्रोटेक्टर का यूज़ नहीं करेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले आप बी पे अपना कंपास पॉइंट रख दो, कंपास का जो पॉइंट होगा वो बी वाले पॉइंट पे रख दो ऐसे। एंड इसके बाद यहाँ पे एक छोटा सा ऐसे आर्क लगा दो, छोटा सा आर्क लगाना है तो इसको जो है और छोटा कर लो। यहाँ पे एक छोटा सा आर्क ऐसे लगा देंगे पूरा, ऐसे एंगल को कवर करता हुआ पूरा यहाँ से लेके आगे तक, ठीक। अब क्या करो, अब कंपास को बिना डिस्टर्ब करे, इतना ही कंपास रखना, डिस्टर्ब मत करना इसको। उसके बाद यहाँ पे कंपास को रखो, ठीक है, ध्यान रखना कंपास डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, लेंथ उसका उतना ही रहना चाहिए। उसके बाद एक यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर दो बस ऐसे। जब ऐसे ड्रॉ करते हैं तो ये वाला एंगल हमारा हो जाता है 60 डिग्री का। उसके बाद इस 60 डिग्री वाले पॉइंट पे, मतलब यहाँ पे आर्क जहाँ पे कट किया है यहाँ पे रख के फिर से एक ऐसे ही आर्क बना दो आगे, तो ये आपका हो जाता है 120 डिग्री। मतलब दो बार आर्क लगाया, पहली बार लगाते हैं तो ये 60 डिग्री का लाइन बनता है, दूसरी बार आर्क लगाते हैं तो ये 120 डिग्री का लाइन बनता है। तो अब यहाँ पे इसी को हमें एक्सटेंड कर देना है, तो इसी लाइन को आगे एक्सटेंड कर देंगे। बी वाला पॉइंट ले लो ये, और जहाँ पे आर्क ने कट किया है 120 डिग्री वाली जगह पे, 120 डिग्री वाली जगह पे, यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर दो कुछ ऐसे। हमें नहीं पता कितना लंबा लाइन है, बट अप्रॉक्स 5 सेंटीमीटर लंबा लेना है, तो इसको ऐसे ड्रॉ कर दो। अब 5 सेंटीमीटर इसका कैसे निकालोगे, अब आप क्या करो, अपने कंपास को लो और कंपास को 5 सेंटीमीटर यहाँ पे सेट कर लो, ठीक है, क्योंकि हमें नापना है ना B C is equal to 5 centimetre. तो यहाँ पे अपने कंपास को लो और उसको 5 सेंटीमीटर पे सेट कर लो। I think हो गया, 5 सेंटीमीटर देख लो एग्जैक्टली आया है। 5 सेंटीमीटर हमने कंपास को यहाँ पे सेट कर लिया। इसके बाद आप अपने कंपास पॉइंट को रखो बी पे, जहाँ से आपको पाँच सेंटीमीटर लेना है बी सी को, और फिर एक आर्क कट कर दो यहाँ पे, और जहाँ पे भी ये आर्क कट करके जाएगी आपकी लाइन को, यही आपका पॉइंट क्या हो जाएगा, this point will be your C, ये हो जाएगा आपका सी पॉइंट। ठीक, अब आप क्या करो, इस सी पॉइंट और ए पॉइंट को ज्वाइन कर दो तो आपका ट्रायंगल फॉर्म हो जाएगा। ए और सी को आप ऐसे ज्वाइन कर दोगे तो ये आपका फॉर्म हो जाएगा क्या, ट्रायंगल ए बी सी। तो सबसे पहला काम तो हमें यही करना था, दैट हमें बनाना था ट्रायंगल ए बी सी। अब इसके बाद हमें इसका Circumcircle बनाना है। तो देख लो, ये ए, ये बी, ये सी, ये ट्रायंगल हो गया, ये 120 डिग्री हो गया, यहाँ पे लिख भी सकते हो आप 120 डिग्री। यहाँ पे आप चाहो तो मार्क कर दो 120 डिग्री, because ये एंगल में दिया हुआ था। अब इसके बाद हमें एक Circumcircle बनाना है जो कि ऐसा कुछ बनेगा, लेकिन डायरेक्टली नहीं बना सकते, उसके लिए भी कुछ स्टेप्स फॉलो करने होते हैं। तो कैसे बनेगा, मेन क्वेश्चन is this कि इसका Circumcircle कैसे बनेगा। तो Circumcircle बनाने के लिए एक बात का ध्यान रखो कि Circumcircle बनाने के लिए हमें क्या करना होता है, हमें कोई भी दो साइड्स, ट्रायंगल के कोई भी दो साइड्स का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना होता है। फिर वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहाँ पे भी ज्वाइन करते हैं वहाँ से सर्किल का सेंटर लेके हम एक सर्किल ड्रॉ कर देते हैं। तो यहाँ पे कोई भी दो साइड्स आप चूज कर लो, लाइक मैं यहाँ पे कौन सी साइड चूज करूंगा, ए बी और बी सी, ज़्यादा बेटर रहेगा ये। तो ए बी और बी सी वाले साइड्स को लेके आप एक एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना दो। देख लो ऐसे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे बनाते हैं, जैसे ए बी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे, मैंने अभी लास्ट वाले क्वेश्चन में बताया था। किसी एक पॉइंट पे कंपास को रखो और उस लाइन के आधे से ज़्यादा कंपास का लेंथ सेट कर लो, आधे से ज़्यादा है ये। उसके बाद एक ऐसे आर्क लगाओ ऊपर की तरफ और ऐसे एक आर्क लगाओ नीचे की तरफ। उसी तरह फिर दूसरे वाले लाइन के दूसरे पॉइंट पे रखो ए पे, एंड यहाँ पे एक आर्क बनाओ ऊपर की तरफ एंड एक आर्क बना लो नीचे की तरफ। और जहाँ पे भी इस आर्क, ये आर्क एक दूसरे को कट कर रही होंगी, ये दोनों आर्क जहाँ पे भी कट कर रही होंगी वहाँ पे एक डॉटेड लाइन बना दो। ध्यान रखना डॉटेड लाइन ही बनाना, because ये आपका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर डायग्राम का हिस्सा या कंस्ट्रक्शन का हिस्सा, अ, मतलब डायग्राम का हिस्सा नहीं है, ठीक है, कंस्ट्रक्शन का हिस्सा है, डायग्राम का हिस्सा नहीं है। तो ये बस आप डॉटेड लाइन ऐसे बनाओगे, ठीक। और इसको चाहो तो आप एक्सटेंड कर दो, because अभी आगे आपको इसको एक्सटेंड करना भी पड़ेगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा इसको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर को एक्सटेंड भी कर सकते हो। कर दिया हमने। इसके बाद फिर अब हमें इस वाली लाइन का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर चाहिए, तो इस वाली लाइन के लिए भी यही करो, सी पे इसको रखो एंड आधे से ज़्यादा, थोड़ा कम कर लेते हैं इसको because ये लाइन छोटा था। इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाएंगे तो कैसे बनेगा, अगेन सी पे रख के एक आर्क लगाया ऊपर एंड यहाँ पे नीचे की तरफ भी एक आर्क लगा लो। फिर बी पॉइंट पे रख के इधर एक आर्क लगाएंगे, ये देखो छोटा पड़ गया, तो यहाँ पे इसको थोड़ा और लंबा ले आओ यहाँ तक। फिर बी पॉइंट पे रख के एक आर्क ऐसे बना लेंगे और एक आर्क ऐसे बना लेंगे, ठीक है। एक बार देखो सी पे रख के हमने बनाया, यहाँ पे रख के सी पॉइंट पे रख के आर्क बनाया, उसके बाद फिर बी पॉइंट पे रख के आर्क बना लिया। तो जहाँ जहाँ पे भी आर्क आपके कट कर रहे होंगे वहाँ से आप एक डॉटेड लाइन बना लो, यही क्या हो जाएगा बी सी वाले साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। मैं ऐसे करके बना लेता हूँ। तो बी सी वाले साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर अगर हम ड्रॉ करें तो वो कुछ हो जाएगा ऐसा, डॉटेड लाइन ही बनेगा, ध्यान रखना। तो डॉटेड लाइन हमने बना लिया, ये ये हो गया बी सी वाले साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। अब ये दोनों परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बेसिकली जहाँ पे कट कर रहे होंगे, इस वाले साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर और इस वाले साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहाँ पे कट कर रहे हो, इंटरसेक्ट कर रहे हो, ये पॉइंट हो जाएगा हमारे सर्किल का सेंटर। मतलब जो Circumcircle हमारा बनेगा उसका है ये सेंटर, ये वाला पॉइंट। तो इस वाले पॉइंट को सेंटर मान लो, मतलब यहाँ पे कंपास को रख दो एग्जैक्टली जहाँ पे कट कर रहे हैं दोनों ये, और मतलब देख लो यहाँ पे जहाँ पे ये दोनों परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इंटरसेक्ट कर रहे हैं वहाँ पे, और फिर आपका सर्किल जो होगा वो कहीं ना कहीं हर वर्टेक्स को टच करता हुआ जाएगा ना, तो आप किसी भी वर्टेक्स पे अपने कंपास को रख दो, लाइक ए पे, ठीक है, हर वर्टेक्स को कट करता हुआ जाना है तो ए पे जैसे मान लो आप रख दो, आप किसी भी पॉइंट पे रख सकते हो वर्टेक्स पे, ए पे, बी पे या सी पे। और इसके बाद में अब बस इतना लेंथ लेके आप एक सर्किल ड्रॉ कर दोगे पूरा। देख लो मैंने कहाँ कहाँ पे रखा है, आप चाहो तो ए पे रख लो इसको, चाहो तो बी पे रख सकते हो पेंसिल को, चाहे तो सी पे रख सकते हो, किसी भी एक वर्टेक्स पे रख सकते हो। अब इसको हम सर्किल बना देंगे, तो सर्किल बनाना स्टार्ट करते हैं, बिना उठाए बनाना ध्यान रखना, इसके लिए थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो ये बन गया देखो हमारा सर्किल, ठीक है। क्वेश्चन कट हो गया है because ये सर्किल थोड़ा बड़ा था, इसको हमें थोड़ा और नीचे बनाना चाहिए था। कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग समझ तो गए होगे ना कैसे बना। तो यहाँ पे ये बन जाएगा हमारा सर्किल, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया हमारा Circumcircle. कैसे बनाया, सबसे पहले तो देखो हमने ट्रायंगल यहाँ पे बना लिया था, फिर ट्रायंगल बनाने के बाद में कोई दो साइड्स का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हमने बना लिया, इस साइड का, इस साइड का, ये और ये। फिर दोनों परपेंडिकुलर बाइसेक्टर जहाँ पे कट करेंगे वो हमारे सर्किल का सेंटर हो जाएगा। यहाँ पे कंपास रखेंगे और उसकी पेंसिल को हम रख देंगे या तो ए पे या तो बी पे या तो सी पे, कहीं पे भी रख दो, पहले ऐसे रखो और उसके बाद फिर ऐसे कंपास को घुमा के पूरा एक सर्किल ऐसे बना दो बड़ा सा। तो यही हो जाएगा हमारा Circumcircle, ठीक। तो फर्स्ट पार्ट तो देखो हमने कर लिया, we have drawn the circumcircle. अगर सिर्फ Circumcircle बनाने के लिए कहता तो इतना करके हम छोड़ देते। यहाँ पे आगे एक और चीज हमसे कही है सेकंड पार्ट में, construct a cyclic quadrilateral ABCD such that A, uh, such that D is equidistance from AB and BC। तो यहाँ पे हमें एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बनाना है, मतलब यहाँ पे ए बी सी तो है, यहाँ पे एक डी पॉइंट रख के यहाँ कहीं कहीं भी हो सकता है वो, हमें एक क्वाड्रिलेटरल बना देना है सर्किल के अंदर। तो बस इतना काम और करना है। देख लो यहाँ थोड़ा सा आपको दिमाग ये लगाना पड़ेगा, यहाँ पे एक कंडीशन दिया हुआ है such that D is equidistant from A B and B C. A B और बी सी से इक्विडिस्टेंट होना चाहिए ये डी पॉइंट, मतलब इस वाली लाइन से, इस वाले साइड से और इस वाले साइड से ये पॉइंट इक्विडिस्टेंट होना चाहिए। तो कहीं ना कहीं इन दोनों साइड से अगर इक्विडिस्टेंट हमें पॉइंट लेना है डी, तो हमें यहाँ पे चाहिए होगा एंगुलर बाइसेक्टर। ये लाइन याद रखना कि कोई पॉइंट अगर दो साइड से इक्विडिस्टेंस है, इक्विडिस्टेंट है, तब हमें क्या करना होता है, उन दोनों साइड्स का एंगुलर बाइसेक्टर बनाना होता है। यही होता है locus of that point D, जो कि इक्विडिस्टेंट होगा दोनों साइड से। तो बेसिकली यहाँ पे ए बी जो भी साइड्स हमसे कही गई हैं, A B and B C, इन दोनों का एंगुलर बाइसेक्टर, आपकी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर नहीं, एंगुलर बाइसेक्टर आपको बनाना है। मतलब ये जो एंगल 120 डिग्री का है इसके आधे से, यानी कि 60 डिग्री से आपको एक लाइन बनाना पड़ेगा, और वो ज-, जो लाइन जहां पे भी सर्कल को कट करेगा, तो देख लो 60 वाला लाइन हमने मार्क ऑलरेडी लगा के रखा हुआ है। तो यहाँ पे आप एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर लो, डॉटेड लाइन ही बनाना इसको भी, 60 डिग्री से आप एक लाइन ऐसे डॉटेड बना लो। ये 60 का मार्क देखो पहले से लगा हुआ है यहाँ पे आर्क, तो यहाँ पे हम एक डॉटेड लाइन बना लेते हैं हल्का सा, और ये बनाते जाएंगे जहाँ पे भी ये सर्किल को जाके आगे कट करेगा, जहाँ पे भी ये सर्किल को जाके आगे कट करेगा यहाँ कहीं पे, यही हो जाएगा क्या हमारा point D. This will be the point, या इस जो लाइन पे जितने भी पॉइंट्स होंगे वो इक्विडिस्टेंट रहेंगे A B and B C से, इन दोनों साइड से। तो हमने इस लाइन को एक्सटेंड करा, एंगुलर बाइसेक्टर बनाया मतलब ये, और ये एंगुलर बाइसेक्टर जहां पे भी सर्किल को टच करेगा वही हमारा पॉइंट क्या हो जाएगा डी। बिकॉज अगर साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है तो डी पॉइंट यहाँ बीच में कहीं थोड़ी होगा, वो तो एंड पे होगा। अब क्या करो, बस इन साइड्स को आप ज्वाइन कर दो, ए और डी को ज्वाइन कर दो यहाँ पे पॉइंट्स को, और सी और डी को ज्वाइन कर दो। तो हमारा यहाँ पे साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल भी कंप्लीट हो गया है A B C D which is like this. तो आप यहाँ पे देख लो पूरा डायग्राम कुछ ही है। सबसे पहले पार्ट में तो हमने ट्रायंगल बनाया सबसे पहले, उसके बाद फर्स्ट पार्ट में हमसे बोला था उसका Circumcircle बनाओ, तो वो हमने बना लिया। और उसके बाद में हमसे कहा कि एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बना दो such that D is equidistant from A B and B C. तो यहाँ पे आप थोड़ा सा अपना नॉलेज का यूज़ करो दैट कोई भी, अ, पॉइंट जब इक्विडिस्टेंट होता है दो साइड से, तो बेसिकली हमें उन साइड्स के बीच का एंगुलर बाइसेक्टर वाला लाइन लेना होता है। That is the locus of all points. आप लोग बोलते रहते हो ना लोकस पे वीडियो बनाओ, लोकस पे वीडियो बनाओ, तो locus is basically, uh, knowledge based. अगर आप उसको पढ़ लेते हो तो थोड़ा बहुत आइडिया आपको लग जाएगा, वही आपको यहाँ पे अप्लाई करना होता है। एज सच लोकस पे अलग से तो क्वेश्चन नहीं आता, बट हाँ कंस्ट्रक्शन में ही अलग उसी में, uh, लोकस का थोड़ा सा आपको पार्ट वहाँ पे आ जाता है। जैसे कि ये वाला सेकंड पार्ट देखो लोकस वाले टॉपिक से ही दिया गया है। तो आई थिंक ये वाला क्वेश्चन भी आपको समझ में आया होगा। एंड अभी ये वाला क्वेश्चन अगर एग्जाम में पूछा जाता है इस टाइप का क्वेश्चन, तो आप वहाँ पे आसानी के साथ इस तरह के क्वेश्चन को कर पाओगे। सो गाइस आई होप आप लोग को ये समझ में आ रहा होगा सारा कुछ जितना मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ यहाँ पे। तो अगर आप लोग अभी भी इस वीडियो में बने हुए हो और अभी तक लाइक नहीं किया है वीडियो को, तो लाइक ज़रूर कर देना इस वीडियो को। तो चलो अभी देखते हैं question number third, that is next question.
सो, अभी हम लोग देखने वाले हैं अगला question that is based on Incircle. So question पढ़ते हैं। Using a ruler and a compass construct a triangle ABC in which AB is equal to 7 and CAB angle is equal to 60 degree. तो सबसे पहले हमें एक ट्रायंगल बनाना है एंड उसके साइड्स हमें दिए हुए हैं A B seven centimetre, angle दिया हुआ है C A B 60 degree and A C is equal to 5 centimetre. तो सबसे पहले तो हम एक ट्रायंगल बनाएंगे, उसके बाद हमें यहाँ पे क्या बनाना है, construct the locus of point equidistance from A B and A C, ये बना लेंगे, चलो अभी बाद में बता दूंगा आपको। सेकंड है points equidistance from B C and, uh, sorry B A and B C, hence construct a circle touching the three sides of a triangle internally. तो कहीं ना कहीं हमसे ऐसा कुछ बनाने के लिए कहा जा रहा है कि एक ट्रायंगल होगा और एक circle होगा जो इंटरनली इस ट्रायंगल के साइड्स को, अ, टच कर रहा होगा। तो कहीं ना कहीं आपसे कहा गया है कि यहाँ पे आपको क्या बनाना है, Incircle. तो Incircle आपको बनाना है, या फिर सीधे सीधे यहाँ पे नाम ना लेके इनडायरेक्टली ऐसे कहा, hence construct a circle touching the three sides of a triangle internally. तो आपको बनाना क्या है, Incircle. तो चलो इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले तो हमें ट्रायंगल बनाना होगा। ट्रायंगल के साइड्स हमें क्या दिए हुए हैं, A B seven centimetre, angle दिया हुआ है एक, और ए सी 5 सेंटीमीटर। तो अगेन वही सेम रूल फॉलो करेंगे, जो भी साइड आपका सबसे बड़ा है आप उसको सबसे पहले बना लो। तो ए बी बराबर कितना दिया हुआ है, 7 सेंटीमीटर। सबसे पहले हम इसको बना लेते हैं। सो ए बी बराबर 7 centimetre, A B is equal to 7 centimetre line ये हो गया। तो ये हमने देखो 7 सेंटीमीटर यहाँ पे लंबा लाइन खींच दिया है, तो ये हो जाएगा A B is equal to 7 centimetre. यहाँ पे लिख देते हैं ए एंड यहाँ पे लिख देते हैं बी। इसके बाद में और क्या दिया हुआ है ट्रायंगल के बारे में, ए बी इतना है, एंगल सी ए बी यानी कि सी ए बी, ए वाला एंगल, एंगल सी ए बी का देखो मिड वाला लेटर क्या है, ए, तो ए वाला एंगल कितना होगा, 60 डिग्री। मतलब जो ए पे एंगल बनेगा ये आपका 60 डिग्री का होना है। तो यहाँ पे एक 60 डिग्री का एंगल बना लो, कैसे देख लो, मैंने एंगल बताने, बनाने का तरीका पिछले वाले वीडियो में बताया था आपको। That angle बनाने के लिए हम क्या करते हैं, ए पे पॉइंट रखो कंपास का, मतलब ये नीडल रखो कंपास का, और एक फुल आर्क यहाँ पे बना दो कुछ इस तरह, ठीक है, एंगल के लिए। इसके बाद बिना कंपास को डिस्टर्ब किए इस आर्क ने जहाँ पे भी कट किया है आपकी लाइन को, वहाँ पे कंपास का नीडल रखो और इस आर्क पे एक कट लगा दो। तो जहाँ पे भी पहला कट लगता है, यही पहला कट आपका क्या हो जाता है, 60 डिग्री का एंगल। तो अब इस 60 डिग्री के एंगल को आप ऐसे एक्सटेंड कर दो लाइन बना के, तो ए से एक ऐसे लाइन बना दो ऐसे, ये हो जाएगा आपका ट्रायंगल का साइड। अब ये साइड आपका क्या होगा, ए बी तो ये रहा, बी सी यहाँ कहीं होगा, ये ए सी रहेगा, और यहाँ पे हमें दिया हुआ है A C is equal to 5 centimetre. तो आपको ये साइड 5 सेंटीमीटर कट करना है। तो 5 सेंटीमीटर इस साइड का निकालने के लिए आप क्या करो, अपने कंपास को 5 सेंटीमीटर सेट कर लो। तो 5 सेंटीमीटर पहले सेट कर लेते हैं कंपास को, तो 5 यहाँ पे है एंड 0। तो देख लो यहाँ पे 5 सेंटीमीटर हमने देखो सेट कर लिया है यहाँ पे अपने कंपास को। अब इसके बाद में ए पॉइंट पे कंपास को रख के आप यहाँ पे इस लाइन पे पाँच सेंटीमीटर पे लगा दो एक कट। तो जहाँ पे भी आपने कट लगाया है, पाँच सेंटीमीटर पे ये कट लगा है, तो यहाँ पे ये हो जाएगा आपका पॉइंट सी। क्यों? Because यही तो पाँच सेंटीमीटर हो जाएगा ना लेंथ। तो आपका सी पॉइंट ए से पाँच सेंटीमीटर दूरी पे था, ये दिया हुआ था A C is equal to five centimetre, तो ये आ गया हमारा सी पॉइंट। अब क्या करो, आप अपने ट्रायंगल को पूरा ज्वाइन कर दो, तो बी से इस सी पॉइंट को आप ज्वाइन कर दो, तो सी पॉइंट जहाँ पे आया है उसको बी से ऐसे हम ज्वाइन कर देंगे कुछ इस तरह। तो ये हमने बी सी को ज्वाइन कर दिया, तो ये आ गया हमारा ट्रायंगल ए बी सी पूरा पूरा कंप्लीट हो गया। यहाँ पे आप चाहो तो लेंथ लिख दो, ए सी हमें कितना दिया हुआ है, A C is equal to five centimetre, तो ये हमने पाँच सेंटीमीटर लाइन भी यहाँ पे बना दी। तो ये ट्रायंगल तो हमारा देखो फिनिश हो गया। अब अगला काम हमें क्या करना है, construct the locus of points equidistant from A B and A C. तो ए बी एंड ए सी से इक्विडिस्टेंट पॉइंट का हमें लोकस शो करना है। तो ये आपके लोकस वाले चैप्टर का हिस्सा है। वहां पे क्या बताया जाता है दैट अगर दो साइड्स है, मान लो एक साइड ये और एक साइड ये, और इन दोनों साइड्स से कोई हमें इक्विडिस्टेंट पॉइंट का पूरा लोकस या रास्ता बनाना है, तो इन दोनों साइड्स के एंगल जो होगा यहाँ पे, इस एंगल का आप अगर एंगुलर बाइसेक्टर बना दो, तो बेसिकली यही होता है locus of all points equidistant from these two sides. तो लोकस अगर बनाना है दो साइड से इक्विडिस्टेंट पॉइंट का, तो कहीं ना कहीं आपको क्या बनाना होगा, एंगुलर बाइसेक्टर। एंगल का बाइसेक्टर बना दो, वही हो जाएगा आपका locus of all points equidistant from both sides of दो साइड्स। तो यहाँ पे आपको कौन कौन से साइड्स लेने हैं, locus of points equidistant from A B and A C. तो ए बी एंड ए सी का एंगुलर बाइसेक्टर आप बना दो, तो ए बी एंड ए सी से बराबर दूरी वाले पॉइंट्स का लोकस ऐसे कुछ आ जाएगा। ये कैसे बनेगा देख लो, आपको एंगल ए का एंगुलर बाइसेक्टर बनाना है, मतलब इस वाले एंगल का आधा। कैसे बनता है एंगुलर बाइसेक्टर देखो, यहाँ पे क्या करते हैं, आपका ए वाला एंगल तो ये बना ही हुआ है, ठीक है। अब इस एंगल पे यहाँ पे आप बदल भी सकते हो लेंथ, आप थोड़ा सा लेंथ चेंज कर लो। यहाँ पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे एंगल जहाँ पे भी कट कर रहा है आपका एक साइड ए बी को, यहाँ पे पॉइंट को रखो एंड एक आर्क लगा दो यहाँ पे ऐसे। इसके बाद जहाँ पे इस वाले साइड को आपका एंगल कट कर रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे एंगल इसको रखो पॉइंट को, और उसके बाद यहाँ पे एक आर्क बना दो ऐसे। तो मतलब दोनों जगह पे पॉइंट्स पे हमने रखा और एक एक आर्क बना दिया। अब क्या करो, इस लाइन को ऐसे बना दो, जहां पे भी कट कर रहे हैं ये दोनों पॉइंट्स, ए पे रखो पेंसिल को और जहां पे ये इंटरसेक्शन पॉइंट आया है आर्क्स का, यहाँ पे इन दोनों को ऐसे बना दो। तो ये आपका बन जाएगा एंगुलर बाइसेक्टर। इसको मैं डॉटेड बना रहा हूँ, ये आ जाएगा आपका एंगुलर बाइसेक्टर ऑफ ए, या फिर इन दोनों के बीच का, इन दोनों साइड्स के बीच का एंगुलर बाइसेक्टर, ये आ जाएगा आपका angular bisector of sides A B and A C. इसके बाद हमें क्या चाहिए, locus of points equidistant from B C and B A. तो B C and B A का कैसे निकालोगे, side B C and side B A के बीच का angle, B C and B A के बीच का एंगल ये होगा, ये वाला। तो इसका एंगुलर बाइसेक्टर हमें बनाना है। तो इसका एंगुलर बाइसेक्टर भी कैसे बनेगा, आप पहले ये वाला एंगल बनाओ, पहले ये वाला एंगल बना लेते हैं। तो ये हो गया आपका ये वाला एंगल। इसके बाद ये एंगल जहाँ जहाँ से कट करके जा रहा है, जैसे यहाँ पे देखो एक जगह कट कर रहा है इस लाइन को, ए बी वाली लाइन को, तो यहाँ पे पॉइंट को रखेंगे, एक आर्क ऐसे लगाएंगे, एंड then यहाँ पे हमारा ये एंगल कट कर रहा है बी सी वाले साइड को, यहाँ पे पॉइंट को रखेंगे, एक आर्क ऐसे लगा देंगे। इसके बाद क्या करेंगे, इसके बाद इस एंगल को या इस लाइन को हम ऐसे एक्सटेंड कर देंगे या ड्रॉ कर देंगे। तो इसको भी डॉटेड ही शो करेंगे, तो यहाँ पे एक सेकेंड, तो इसको भी डॉटेड ही बनाएंगे because ये भी मेन फिगर नहीं है हमारे कंस्ट्रक्शन का, तो इसको भी हमने डॉटेड लाइन से ऐसे शो कर दिया। अब इन दोनों एंगुलर बाइसेक्टर्स का, ये वाला एंगुलर बाइसेक्टर और ये वाला एंगुलर बाइसेक्टर का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, मतलब कि ये वाला पॉइंट, यही आपका हो जाएगा centre of your Incircle. तो ये आ गया centre of your Incircle. कैसे आया, हमने साइड्स का देखो यहाँ पे एंगुलर बाइसेक्टर निकाला, ये हमसे बनाने के लिए कहा भी गया था क्वेश्चन में, ये तो हो गया। अब इन दोनों एंगुलर बाइसेक्टर्स का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आया है, यही क्या होगा हमारे सर्किल का सेंटर। तो ये तो हमें पता लग गया। अब हमें बस करना क्या है, कंपास को ऐसे इसका सेंटर ये मान के, यहाँ पे सेंटर मान के हमें बस क्या बना देना है, अंदर अंदर एक सर्किल बना देना है। लेकिन समस्या अब यहाँ पे ये आएगी कि हम ये कैसे बताएं कि हमारे सर्किल का रेडियस कितना होगा। हम रेडियस इसको तो नहीं ले सकते वर्टेक्स पे रख के बना दें, हमें क्योंकि सर्किल बनाना है कुछ ऐसा जो साइड्स को टच करे, तो इसीलिए अभी हमें नहीं पता कि हमारे सर्किल का रेडियस कितना होगा। तो रेडियस पता करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इस पॉइंट से मतलब सेंटर से एक परपेंडिकुलर बनाना पड़ेगा सामने वाले साइड पे, ऐसे कुछ। तो ऐसे परपेंडिकुलर हम डायरेक्टली तो नहीं बना सकते, गलती के चांसेस हैं। तो परपेंडिकुलर बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, किसी भी पॉइंट से किसी भी लाइन पे अगर परपेंडिकुलर गिराना होता है तो देख लो कैसे बनता है। सबसे पहले इस सेंटर पे आप ऐसे कंपास रख दो और उसके बाद में आप थोड़ा सा कंपास को बढ़ाओ एंड थोड़ा सा बस, और उसके बाद में एक आर्क लगा दो यहाँ पे कुछ इस तरह, सामने वाली साइड पे आप एक आर्क लगा दो कुछ इस तरह, ठीक है। अब देखो ये जो आर्क है ये जहां जहां पे भी कट कर रही है, मैं इसको ऐसे कर देता हूँ ताकि मैं सही से बना दूँ, हाँ। तो यहाँ पे ये जो आर्क हमने बनाया ये जहां जहां पे भी कट कर रहा है इस लाइन को, वहाँ पे आप पॉइंट को रखोगे कंपास के एंड एक आर्क लगा दोगे ऊपर ऐसे, एंड उसके बाद यहाँ पे रखोगे इस पॉइंट को एंड एक आर्क लगा दोगे ऐसे। तो ऐसा करने के बाद में आप क्या करो, आप अपने सेंटर वाले पॉइंट को ज्वाइन कर दो इस आर्क के इंटरसेक्शन पॉइंट से। अगेन डॉटेड लाइन बनाना है यहाँ पे। तो ये हमने बना लिया एक perpendicular from the centre of the circle to this line. अब हमें दिख रहा है कि जहाँ पे भी ये परपेंडिकुलर गिरा है इस लाइन पे, इतना ही हो जाएगा क्या हमारा रेडियस ऑफ circle, मतलब यही हमारा क्या हो जाएगा circle का रेडियस। अब बस सीधे सीधे आप यहाँ पे इतना रेडियस नाप लो, अपने कंपास को यहाँ रखो सेंटर पे और पेंसिल को पॉइंट करो यहाँ पे। मैं शो कैसे करूँ, मैं ऐसे कर देता हूँ, देख लो। यहाँ पे हमने सेंटर पे रखा अपने कंपास को ऐसे, एंड then जहाँ पे भी ये परपेंडिकुलर गिरा है इस सामने वाली लाइन पे, इस पे अपनी पेंसिल को रख दो ऐसे, तो ये हो जाएगा हमारे circle का रेडियस। और इसके बाद बस आपको करना क्या है, इसी circle को ड्रॉ कर देना है अंदर अंदर। ध्यान रखना एकदम एग्जैक्ट रखना, अदरवाइज दिक्कत हो जाएगी। तो ये आ गया इतना। तो बस अब हम यहाँ पे circle बना देते हैं। तो कुछ ऐसे हम बना देंगे अपना circle. ध्यान रखना इसमें प्रैक्टिस चाहिए होगा, बिना सेंटर को उठाए आपको ऐसे circle बना देना होगा कुछ इस तरह। तो ये बन जाएगा हमारा Incircle. देख लो यहाँ पे हमने क्या किया, यहाँ सेंटर पे रखा अपने कंपास को एंड then यहाँ पे रखा जहाँ पे परपेंडिकुलर हमारा गिर रहा था, ऐसे रखा और उसके बाद एक circle बना दिया ऐसे पूरा घुमा के, पूरा रोटेट करके ऐसे हमने circle बना दिया। ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा Incircle. सो आप एक बार देख लो हमने क्या क्या स्टेप्स फॉलो किए हैं। तो कुछ इस तरह हम बनाएंगे किसी भी ट्रायंगल के अंदर Incircle, और यही होते हैं steps to form a Incircle या to construct a incircle inside a triangle. यहाँ इस क्वेश्चन में हमसे डायरेक्टली नहीं कहा गया था कि हमें Incircle बनाना है, लेकिन कहा क्या गया था, construct a circle touching the three sides of the triangle internally. तो यहाँ पे देख लो, a circle touching the three sides of the triangle internally, तो यही होता है आपका Incircle. लिख देता हूँ यहाँ पे, this is the Incircle. तो नाम से भी आ सकता है, हो सकता है कुछ इस तरह आपको स्टेटमेंट दिया हो। तो I hope ये वाला क्वेश्चन भी आपको समझ में आया होगा, एंड ये वाला क्वेश्चन भी या इस टाइप का क्वेश्चन भी अगली बार आपके पेपर में अगर आता है तो आप इस टाइप का क्वेश्चन भी बहुत ही आसानी के साथ ये स्टेप्स फॉलो करके वहाँ पे कर सकते हो। तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखने वाले हैं हेक्सागन के ऊपर। तो एक रेगुलर hexagon हम कैसे बनाएंगे इसके बारे में अभी इस क्वेश्चन में देखने वाले हैं। तो क्वेश्चन रीड करते हैं। So question is construct a regular hexagon of side 5 centimetre. तो रेगुलर hexagon हमें बनाना है of side 5 centimetre and also construct a circle circumscribing the hexagon. All traces of construction must be clearly shown. तो यहाँ पे हमें बेसिकली एक hexagon बनाना है और उसको सर्कमस्क्राइब करना है एक circle से। तो एक रफली अगर डायग्राम बताएं तो फिर हमें यहाँ पे ये करना है कि एक hexagon बनाना है कुछ इस तरह, जैसे कि हमने स्टार्टिंग में आपको बताया था, और उसको Circumscribe कर देना है एक सर्किल से, कुछ इस तरह। तो ये करने का तरीका अगर आप बुक में देखोगे तो बुक में आपको तरीका बताया जाता है कि पहले आप एक लाइन ऐसे ड्रॉ करो पाँच सेंटीमीटर का, फिर यहाँ पे 120 डिग्री के आर्क लगाओ, उसके बाद आप ये लाइन खींचो, उसके बाद यहाँ पे 120 डिग्री के आर्क लगाओ, फिर ऐसे लाइन खींचो, फिर यहाँ पे 120 डिग्री के आर्क लगाओ, फिर ऐसे ऐसे करते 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 आप ये पूरा ये बनाओ, और उसके बाद में फिर आप इसको रेडियस लेके सर्किल यहाँ पे ड्रॉ करो ऐसे। लेकिन ऐसे करने में कभी-कभी होता क्या है कि आपका जो हेक्सागन है वो टेढ़ा मेढ़ा बन जाता है एंड प्रॉपर आपका शेप नहीं बन पाता है हेक्सागन का। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में मैं आपको एक शॉर्टकट बताऊंगा। वैसे मैं शॉर्टकट्स नहीं बोलता हूँ ज़्यादा करने के लिए, बट शॉर्टकट भी नहीं है, करना आपको सारा ही काम पड़ेगा, लेकिन ये एक बेटर तरीका है to draw a regular hexagon. यहाँ पे हम चीज़ें बाद में शो करेंगे, लेकिन शुरुआत में हम एक शॉर्टकट का यूज़ करेंगे ताकि हमारा कंस्ट्रक्शन बेस्ट बने, या फिर जो हमारा डायग्राम यहाँ पे बन के आए वो सबसे अच्छा बने, टेढ़ा मेढ़ा कुछ भी उसमें ना हो। तो देख लो कैसे आप बनाओगे यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे दिया हुआ है construct a regular hexagon of side five centimetre. तो पाँच सेंटीमीटर का रेगुलर हेक्सागन का ये वाला साइड बनाने से पहले आप एक काम कर लो, यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर रेडियस लेके आप सबसे पहले ना सर्किल एक बना लो। एक शॉर्टकट बताने जा रहा हूँ यहाँ पे, देखो। तो आप सबसे पहले क्या करो, जितना भी आपको साइड दिया हुआ है रेगुलर हेक्सागन का, उतने ही रेडियस का आप एक सर्किल ड्रॉ कर लो। तो यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर ले लो, तो पाँच सेंटीमीटर कंपास पे सेट कर लो, और इतने पाँच सेंटीमीटर का आप एक काम करो, एक सर्किल ड्रॉ कर लो अपनी आंसर शीट पे। तो यहाँ पे मैं सर्किल ड्रॉ कर लेता हूँ कुछ इस तरह। तो ये मैंने ड्रॉ कर लिया, देखो सर्किल। तो ये हो गया फाइव सेंटीमीटर रेडियस का सर्किल। अब नेक्स्ट काम आपको क्या करना होगा, अगर आप पहले साइड्स को लेके बनाते तो पहले आप साइड बनाते, उसके बाद पूरा हेक्सागन कंप्लीट करते, बट हमने यहाँ पे पहले ही सर्किल बना लिया। अब सर्किल बनाने से फ़ायदा क्या होगा कि हमारा हेक्सागन परफेक्ट शेप का बनेगा। अब क्या करो, यहाँ पे जो रेगुलर हेक्सागन का साइड दिया है फाइव सेंटीमीटर, अब किसी तरह ऐसे एडजस्ट करो कि आप इस सर्किल में यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर का एक नीचे लाइन खींच दो। कोशिश करना कि इस लाइन को स्ट्रेट रखना, मतलब ऐसे ऐसे मत खींच देना। कोशिश करना इस लाइन को ऐसे जितना हॉरिजॉन्टल रख सकना रखना, कि एग्जामिनर को ये लगना चाहिए कि आपने यहाँ पे पहले लाइन को ड्रॉ किया है उसके बाद सर्किल बनाया है। तो यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर्स का आप एक लाइन खींच दो, थोड़ा होशियारी से खींचना ताकि उसको लगे कि आपने पहले ये लाइन बनाया है उसके बाद में सर्किल ड्रॉ किया है, ठीक है। तो यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर का हम एक लाइन ड्रॉ कर देंगे ऐसे हॉरिजॉन्टल। तो यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर एग्जैक्ट मैंने यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर दिया है सर्किल के अंदर। तो ये हमारा हो जाएगा सबसे पहला लाइन, मतलब एक लाइन देखो हमने रेगुलर हेक्सागन का ड्रॉ कर लिया। इसके बाद आपके कंपास में फाइव सेंटीमीटर तो आपने लिया ही हुआ था क्योंकि आपने सर्किल ड्रॉ किया था पाँच सेंटीमीटर के रेडियस का। तो आप करो क्या यहाँ पे, आप बस देखो यहाँ पे एंड जहाँ पे हुआ है, यहाँ पे आपका ये लाइन, यहाँ पे इस पॉइंट को रखो और एक आर्क बना लो यहाँ पे। उसी तरह इधर भी यही करो, इस वाले पॉइंट पे रखो कंपास को एंड एक आर्क बना लो यहाँ पे। फिर अगेन जहाँ पे आपने आर्क लगाया है वहाँ पे कंपास को रखो, एक आर्क लगा लो यहाँ पे। उसके बाद फिर से कंपास को यहाँ पे रखो और एक आर्क लगा लो यहाँ पे। लास्ट आर्क जब इधर से आप लगाओगे तो कहीं ना कहीं वो वहीं लगेगी जहाँ पे आपकी ये वाली आर्क लगी है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं कुछ फिगर हमारा ऐसा बन जाएगा। तो अब यहाँ पे आप क्या करो, इन साइड्स को ऐसे ज्वाइन कर दो, इन साइड्स को आप ज्वाइन कर दो कुछ इस तरह। तो कुछ इस तरह देखो हमने सारे साइड्स ड्रॉ कर दिए। तो ये हमारा रेगुलर हेक्सागन तो देखो बन के तैयार हो गया, लेकिन हमें यहाँ पे all the traces of construction भी दिखाने थे। तो सारे ट्रेसेस आपको दिखाने के लिए करना क्या होगा, देखो यहाँ पे अगर आपको यहाँ पे अगर नॉर्मली आप बनाते तो कैसे बनाते, आप सबसे पहले एक साइड बनाते हैं यहाँ पे 5 सेंटीमीटर का, उसके बाद में आप यहाँ पे 120 डिग्री दिखाते। तो यहाँ पे 120 डिग्री हम कैसे शो करते, कुछ इस तरह, यहाँ पे इस तरह शो करते, पहले एंगल दिखाते। तो इसी चीज़ को हमें बस यहाँ पे अब बनाते जाना है, because हमें वहाँ पे सारे स्टेप्स ज़रूर दिखाने हैं। आपका रेगुलर हेक्सागन तैयार हो चुका है, लेकिन आप यहाँ पे वर्किंग तो शो करोगे ना कैसे बनाया होता अगर सही तरीके से बनाते तो। तो यहाँ पे ये 60 डिग्री हो जाता, और अगेन यहाँ पे रख के जब एक आर्क लगाते तो ये कितना आता, ये आता 120 डिग्री। फिर इसी तरह यहाँ पे भी लगा दो, यहाँ पे एंगल बना लो इस वाली जगह पे, यहाँ पे भी 120 डिग्री शो कर दो कुछ इस तरह, ये हो जाएगा आपका 60 डिग्री एंड ये हो जाएगा आपका 120 डिग्री, 120 डिग्री। इसी तरह आपको हर जगह पे कर देना है। जल्दी से कंप्लीट कर देते हैं इसको। हम्म। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने बाकी सारे आर्क्स भी यहाँ पे लगा दिए हैं। तो कहीं ना कहीं हमने सारी वर्किंग की show all the traces of construction and जो हमने यूज़ किया था बेसिकली वो क्या था, वो शॉर्टकट था। पहले हम सर्किल नहीं बनाते हैं, तो क्योंकि हमने शॉर्टकट से कर लिया है that's why हम बाद में यहाँ पे वर्किंग को शो कर रहे हैं। तो ये हमने देखो सारी वर्किंग तो दिखा दी। अब इतना करने के बाद में अगर आपको सर्किल ये बनाना है तो सर्किल बनाने के लिए आपको क्या चाहिए होगा, यहाँ पे सेंटर भी चाहिए होगा। तो सेंटर भाई शुरुआत में आपने तो बना लिया था, बट एग्जामिनर को तो दिखाओगे ना कि यहाँ पे सेंटर कैसे आया होगा। तो सेंटर लाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे किसी भी दो साइड्स का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर चाहिए, वो बना लो, इस साइड का और इस साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाने के लिए क्या करेंगे, इस लाइन के आधे से ज़्यादा यहाँ पे लेंथ आप ले लो और कुछ इस तरह बना दो, ऐसे और ऐसे। उसी तरह यहाँ पे इस जगह पे एक पॉइंट रखो एंड एक आर्क ऐसे लगा दो एंड एक आर्क नीचे ऐसे। तो ये देखो ये बन जाएगा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। यहाँ पे इसको ऐसे ड्रॉ कर लो डॉटेड लाइन से, इसको हम ज्वाइन कर लेते हैं कुछ ऐसे, तो ये आ जाएगा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर नीचे वाली लाइन का। इसी तरह किसी एक और साइड का निकाल लो, मैं इस वाले का निकाल लेता हूँ परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो इस वाले साइड का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी इसी तरह निकाल लो। अगेन एक आर्क लगाया, दूसरा आर्क लगाया, देन इसी तरह नीचे की तरफ भी आर्क लगा लो यहाँ पे, एंड इधर वाले पॉइंट से भी नीचे। तो अब इन आर्क्स को ऐसे ज्वाइन कर लेंगे, तो इन आर्क्स को भी ज्वाइन करेंगे तो ये कहाँ चला जाएगा लाइन, ये हो जाएगा perpendicular bisector of this line. तो हम देखें यहाँ पे, तो ये दोनों जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स हैं ये कहाँ पे ज्वाइन हो रहे हैं, यहाँ पे। तो यही हमारा हो जाएगा centre of the circle and यही सर्किल हमने ड्रॉ कर दिया था। तो इसको आप मार्क कर सकते हो, ओ नहीं भी मार्क करोगे तब भी चलेगा। ये हो जाएगा आपका सेंटर ऑफ सर्किल जो कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर से आ गया। ये एग्जैक्टली वहीं पे आएगा जहां से हमने इनिशियली सर्किल बना लिया था। सो, अगर आपको रेगुलर हेक्सागन बनाना है तो आप शॉर्टकट का यूज़ कर सकते हो। पहले आप सर्किल बना लो, उसके बाद आप रेगुलर हेक्सागन को बनाओ, ठीक है। और यहाँ पे आपको कहा भी गया था to construct a circle circumscribing the regular hexagon, that's why आप सर्किल को भी लास्ट में रखोगे। एंड अगर मान लो आपसे नहीं कहा जाता, आपसे सिर्फ कहता है रेगुलर हेक्सागन बनाने के लिए, वैसे ऐसा आएगा नहीं, सर्किल भी आपको बनाना होगा, बट मान लो इनकेस अगर ना कहता कि सर्किल बनाओ तो आप क्या करते, सर्किल को यहाँ पे धीरे से रब कर देते और लास्ट में सिर्फ अपना रेगुलर हेक्सागन यहाँ पे रखते, ठीक है। तो इस तरह हम कुछ बनाएंगे रेगुलर हेक्सागन। देख लो, आप चाहो तो वैसे बना सकते हो, बट वैसे टेढ़ा मेढ़ा होने के चांसेस रहते हैं, जो कि बुक में आपको जिस तरह दिया होता है। आप अगर ये शॉर्टकट फॉलो करोगे तो हमेशा आपका रेगुलर हेक्सागन प्रॉपर बन के आएगा और उसमें टेढ़ा मेढ़ा कुछ भी नहीं होगा। सो आई होप आप लोग को ये वाला कंस्ट्रक्शन भी समझ में आया होगा। I know इसमें मैंने शॉर्टकट बताया, आप शॉर्टकट से बना सकते हो, आसानी से बन जाएगा और गलती भी नहीं होगी और देखने में भी अच्छा लगेगा और एग्जामिनर आपको पूरे पूरे मार्क्स देगा। बस वर्किंग आपको ऐसे शो करना पड़ेगा वहाँ पे। सो गाइस आई होप आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और जितना भी मैंने कुछ समझाने की कोशिश की है, जितना भी मैंने यहाँ पे समझाया है कंस्ट्रक्शंस के बारे में, वो सारा कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर करना ताकि ये वीडियो उनके लिए भी हेल्पफुल हो। तो चलो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।